इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Toprich Capsule एक आहार पूरक है जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने और हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ओमेगा तीन फैटी एसिड खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने और हृदय स्वास्थ्य का समर्थन करने में मदद कर सकता है। दो, ग्रीन टी के अर्क में कैटेचिन होता है जो एक एंटीऑक्सीडेंट है जो हानिकारक मुक्त कणों से रक्षा कर सकता है। तीन, जिंकगो बाइलोबा हृदय स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। चार, जिनसेंग एक एंटीऑक्सीडेंट है जो मुक्त कणों को खत्म करने में मदद कर सकता है। पाँच, अंगूर के बीज का अर्क फ्लेवोनॉइड से भरपूर होता है जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है। छह, विटामिन, खनिज और ट्रेस तत्व समग्र स्वास्थ्य में सुधार करने में सहायता करते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।